इंडिया और इंग्लेंड के 20 धरंग साला में पांचमा टेस्ट खिला जा रहा था और कुल्दीब यादव और अस्विन दोनों ही खतरनाक फॉम में थे एक तरफ कुल्दीब जहां 5 विकेट हॉल लेकर के थे तो वहीं पे रविन चंदरन अस्विन अपना 100 मेच खिल रहे थे और अस्विन ने भी 4 विकेट ले लिया था और इस खतरनाक बॉलिंग के कारण इंग्लेंड अपनी पहली पारी में मात्र में 208 रंड बनाई और उसके जाना चाहिए और उन्होंने भी 4 विकेट हॉल लिया है अब जो है अस्विन बॉल दे रहे थे कुल्दीब यादब को और फिर कुल्दीब जो है फिर से वापस अस्विन के तरफ फेक रहे थे इसी तरीके से 3-4 बार ये चला फिर उसके बाद अस्विन ने कुछ ऐसा बोल कुल्दीब यादब को कि उसके बाद से कुल्दीब यादब ने उनको बॉल नहीं दिया वो अरामते फिर बॉल दिखाते हुए पवेलियन की तरफ चले गए लेकिन उसके बाद प्रेस कॉन्फरेंस में उनसे जब ये बात पूछा गया कि आखिर ऐसा क्या हुआ था तो कुल्दीब यादब ने फिर से ये बात नहीं पुछी कि आपको आगे जाना ची क्योंकि आपका 100 टेस्ट मैच है क्योंकि अस्पिन पहले से ही बहुत पुराने प्लेयर है और क्योंकि कुल्दीब एक नए प्लेयर है और ऐसा अचीवमेंट बहुत कम आता है किसी बॉलर के लाइफ में फाइव विकेट हॉल लेना आज जाहिरत बात है कि आप 100 टेस्ट मैच किल रहे हैं उसके लिए पहले भी पूरे टीम ने अस्पिन को बोला था और पूरा जो एक ग्रैटिटीट दिखाना होता है वो सब कुछ मिला था अस्पिन को तो अस्पिन जो है कुल्दी प्यादप को बाल दिखाने का मौका नहीं मिले क्योंकि ये माना जाता है क्रिकेट में कि आप अगर बैटितके लेना चाहिए और ये देखकर के सारे क्रिकेट फैंस काफी खुश थे और ये काफी ट्वीटर पर वायरल भी हो रहा था आपको कैसा लगा अस्पिन का ये जेस्टर जरू से बताईएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ये अच्छे वीडियो लाता रहता हूं आज की इस वीडियो में फ्लाइक लिए इतने मिलते हैं किसे और वीडियो में तुक्ते के लिए गुट बाई